आपके बहुत काम आने वाले आसान टिप्स थोड़ा कीमती समय निकालकर जरूर पढ़े। अंजीर वजन कम करने, पाचन बेहतर करने, कब्ज से राहत और ब्लड शुगर कंट्रोल करने के साथ ही कई बीमारियों का रामबाण इलाज है। दो, टेंशन में आप दही खाएं, इसमें अमीनो एसिड होता है जिससे टेंशन दूर होती है। तीन, अगर आप तांबे के बर्तन में रखा हुआ पानी आठ से दस घंटे बाद पीते हैं तो आपको कोलेस्ट्रॉल की दिक्कत नहीं हो सकती है, स्किन पर ग्लो आता है, वजन कम होता है। चार, अगर आपके सिर के बाल झड़ने लगे हैं तो उबले चावलों के पानी से सिर को धोएं, इससे आपके बाल गिरना रुक जाएंगे। पाँच, दूध में केला मिलाकर खाने से आंखों की रोशनी बढ़ती है। छः, एक दिन में दो चम्मच पीनट बटर खाने से आपके दिन भर के प्रोटीन की जरूरत पूरी हो जाती है। सात, शरीर में सूजन की समस्या होने पर दूध का सेवन नहीं करना चाहिए। आठ, लहसुन की दो कली सुबह शाम खाने से हार्ट अटैक का खतरा टल जाता है। नौ, पानी में हरी इलायची उबालकर पीने से बुखार उतर जाता है। दस, अगर आपको रुक रुक कर पेशाब आता है तो इसका मतलब है कि आपके गुर्दे सही से काम नहीं कर रहे हैं। ग्यारह, सुबह खाली पेट एक लीटर पानी पीना चाहिए। बारह, अब फटी हुई एड़ियों का दर्द नहीं सहना पड़ेगा, इसके लिए आपको करना क्या है, एक चम्मच वैसलीन लें, एक चम्मच नारियल तेल लें, फिर लास्ट में आधा कटा नींबू निचोड़े मिक्स करके फटी हुई एड़ियां हो ठीक हो जाएंगी। यह इसका बहुत ही अच्छा रामबाण इलाज है। तेरह, सरसों का तेल नाक में डालकर सोने से कभी भी पेट बाहर नहीं आएगा। चौदह, कई लोग रोजाना चाय के साथ बिस्कुट खाना पसंद करते हैं। रोजाना चाय के साथ बिस्कुट खाना बहुत ही ज्यादा नुकसानदायक होता है, क्योंकि बिस्कुट को बनाने में मैदा, चीनी, तेल आदि का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे आपको सीने में जलन, कब्ज, एसिडिटी, पाचन संबंधी परेशानी हो सकती है और इससे आपका वजन और ब्लड शुगर भी बढ़ सकता है। इसका सेवन करने से अनेक बीमारियां हो सकती है, इसलिए आप चाय के साथ बिस्कुट खाना बिल्कुल बंद कर दे। पंद्रह, खीरा को दही के साथ नहीं खाना चाहिए। सोलह, चेहरे की स्माइल फिश एक्सरसाइज करने से चेहरा पतला होता है, होंठ आकर्षक बनते हैं और साथ ही गला भी मुलायम बनता है। सत्रह, प्याज का रस निकालें और इसे बालों में पंद्रह मिनट तक लगाएं, फिर शैम्पू से बाल धो लें, इससे आपके बाल घने और चमकदार बनेंगे। अठारह, अगर आप अपने वजन को कम करना चाहते हैं तो खाने में नींबू, खीरा और बंद गोभी जरूर खाएं। उन्नीस, अगर आपकी त्वचा रूखी है तो रोज नहाने के पानी में कुछ बूंदे जैतून के तेल की मिलाएं, इससे नहाने के बाद आपकी त्वचा रूखी नहीं होगी। बीस, गर्मियों में धूप में निकलने के कारण चेहरे का रंग काला पड़ जाता है, इसलिए चेहरे पर दही में बेसन और हल्दी मिलाकर लगाना चाहिए। इक्कीस, शहद और नींबू को मिलाकर चेहरे पर 10 मिनट मसाज करें और ताज़े पानी से धो लें। रोजाना ऐसा करने से त्वचा में नमी बनी रहती है और आपकी स्किन भी नेचुरली ग्लो करेगी। 22 रोजाना टमाटर खाने से कैंसर नहीं होता है। तेईस रात को आधा चम्मच त्रिफला एक कप पानी में डालकर रखें। सुबह कपड़े से छानकर इस जल से आंखें धोएं, चश्मा उतर जाएगा। छानने के बाद जो पाउडर बचे उसे फिर एक गिलास पानी में डालकर रख दे। 24 अगर आपको भूख नहीं लगती है तो आप आम का अचार खाएं, इससे आपको भूख लगने लग जाएगी। 25 केमिकल ब्लीच की जगह इस्तेमाल करें घर में बनी नेचुरल ब्लीच, केले के छिलके और आलू का स्टार्च त्वचा की मृत कोशिकाओं यानी डेड स्किन सेल्स को हटाने में सहायक होते हैं, जिससे त्वचा साफ और निखर जाती है। 26 शैम्पू नहीं, शैम्पू को लगाने का तरीका बदलना है। आपके बाल इतने घने और लंबे हो जाएंगे कि सब देखते रह जाएंगे। एक बाउल में एक चम्मच चाय पत्ती, एक चम्मच मेथी दाना और एक कप पानी डालकर इसे पाँच मिनट तक अच्छे से बॉयल कर लेना है। जब यह ठंडा हो जाए इसे छानकर अपना पसंदीदा शैम्पू डालकर लगाए, बाल लंबे हो जाएंगे। जिसके बाल झड़ते हैं और लंबे नहीं हो रहे हैं वह इसका प्रयोग जरूर करें। 27 दही के खट्टे पानी से मालिश करने से हाथ पैरों की जलन ठीक होती है। 28 बच्चों को चांदी के कड़े पहनाने से कई रोगों से बचाव मिलता है और स्वास्थ्य को भी कई तरह के लाभ मिलते हैं। 29 प्रेगनेंसी के समय कटहल नहीं खाना चाहिए। 30 जिन बच्चों की शारीरिक लंबाई कम होती है या शरीर कमजोर होता है उनको रोजाना पपीता खिलाना चाहिए। 31 सरसों के तेल में नमक मिलाकर दांतों पर मालिश करने से दांत साफ होते हैं। बत्तीस फल खाने का सही समय सुबह और दोपहर का होता है, रात के वक्त फल नहीं खाने चाहिए। इसके साथ ही खाने के तुरंत बाद भी फल नहीं खाने चाहिए। हमारी यह वीडियो सामान्य जानकारी के लिए बनाई गई है। अगर आपको कोई भी बीमारी है तो पहले डॉक्टर से सलाह लें, फिर यह नियम अपनाएं। हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।